हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल vivek rana stocks पर दिल से। अगर आप चैनल में नए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि आप हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। साथ में Telegram, Twitter, इंस्टा फॉलो कर सकते हो, लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों बात करूंगा आज एक रिव्यू स्टॉक के बारे में, मतलब एक नीचे नीचे किसी ने कमेंट किया था एंड लगातार इस स्टॉक के बारे में आप कमेंट करने में लगे थे, तो मुझे लगा डेफिनेटली भाई एक बार तो स्टॉक के ऊपर वीडियो बनता है, देख लेते हैं कि ये स्टॉक हमें बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, अगर करना भी चाहिए तो कितना रुपये लगाने चाहिए, राइट। तो जिस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ, नाम आपने पढ़ लिया है, आपने आपको दिख रहा होगा स्क्रीन में, इमेज में, एक रुपये का शेयर है जिसके पास CASH IN HAND पड़ा एक सौ बावन करोड़ के आसपास, ठीक है। बाकी कुछ और स्टॉक में मुझे अच्छा नहीं लगा, बस ये अच्छा लगा, देख लेते हैं भाई बाकी, है ना। तो दिखा शेयर करूँगा भाई अपना खुद का एक रिव्यू जिसमें बताऊंगा कहाँ एंट्री हो सकती है, क्या स्टॉप लॉस है, क्या टारगेट है, और पर्सनली क्या मैं स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करूंगा अगर मैं आपकी जगह होता, ठीक है। वैसे तो मैं वो अंत में बताऊंगा उसका आंसर कि मैं करूंगा या नहीं करूंगा, ठीक है। और सबसे बड़ी और शेयर करूंगा उसका फंडामेंटल एनालिसिस साथ में अंत में, और सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, ठीक है। शेयर करने के बाद सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ अपना कमेंट नीचे दीजिए कि आपको क्या लगता है कि स्टॉक कहाँ तक जा सकता है। साथ में आप हो सके तो शेयर कर देना इस वीडियो को फेसबुक पे, ट्विटर, Telegram, व्हाट्सअप, ठीक है, और लाइक पक्का कर देना, ठीक है। इससे होगा क्या दोस्तों, इससे मेरी ग्रोथ होगी और आपकी ग्रोथ भी होने वाली है। क्यों? जैसे आपको पता है, मैं, मैंने वादा किया कि हर संडे में एक आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सेशन दूंगा, क्लास दूंगा। अगर आपको उस क्लास में आना है फ्री ऑफ कॉस्ट, भाई बहुत सिंपल तरीका है, फेसबुक में शेयर कर दो और मुझे मैसेज कर दो, स्क्रीनशॉट मेरे ट्विटर हैंडल पर या मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पर या मेरे टेलीग्राम चैनल पर, जहां आपको करना वहां कर दो, मैं आपको उस क्लास का लिंक दे दूंगा जो हर संडे होती है। तो देख लो आपको क्या करना है, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं एनालिसिस पर्टिकुलर इस एक रुपये के बारे स्टॉक के बारे में, जिसका नाम है gtl infra, ठीक है। एक इंफ्रास्ट्रक्चर का शेयर है, लगातार क्वेश्चंस आने में लगे थे स्टॉक के बारे में, इसके ऊपर वीडियो बनाओ, इसके ऊपर वीडियो बनाओ, ठीक है। तो देख लेते हैं भाई है क्या स्टॉक में बवाल। तो दोस्तों आप देख सकते हो GTL infra limited पचानवे पैसे का इसमें ट्रेड कर रहा है, पाँच परसेंट ऊपर था और लगातार इसमें ट्रेडिंग हो रही है, मतलब बायर्स और सेलर्स में द्वंद्व चल रहा है। बायर्स चाहते हैं स्टॉक ऊपर जाए, सेलर्स चाहते हैं नीचे गिरे। मैक्स चार्ट हमें बता रहा है कि स्टॉक सौ रुपये से गिरकर ऑलमोस्ट आपका पच्चीस पैसे तक भी आया था, ठीक है, पचास पैसे तक भी आया था, एंड लगातार स्टॉक ऊपर जाने का प्रयास कर रहा है, ठीक है। तो चार्ट पैटर्न शुरू में तो हमें यही कह रहा है कि हमें स्टॉक को बाय करके चलना चाहिए, लेकिन एक बड़ा व्यू हमें क्या लग रहा है, मतलब बड़े चार्ट में क्या लग रहा है वो अभी शेयर करूंगा, तो आप बने रह सकते हो, ठीक। अब कंपनी करती क्या है आपको अभी दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो GTL infra infrastructure limited, GTL infra बोला जाता है, ठीक है।
एंड अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको बहुत क्लियर दिखेगा कि ये एक सेक्टर में काम नहीं करता, ये वेरियस वेरियस सेक्टर में काम करता है, ठीक है। ऑपरेटिंग करता है, मेंटेनिंग द टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर, जिसमें केबल बिछाना, केबल लगाना, बहुत सारे काम से, ठीक है, बहुत सारे काम ये करता है, ठीक है। आप बात करते हैं स्टॉक के बारे में कि भाई स्टॉक का हाल फिलहाल के दिनों में आपको क्या करना चाहिए, साथ में इसके फाइनेंशियल कैसे है, लास्ट कुछ क्वार्टर के एक बार परफॉर्मेंस चेक कर लेते हैं। तो मार्केट कैप स्टॉक का एक हज़ार से ऊपर है, एक हज़ार करोड़ से ऊपर है, जो एक अच्छा साइन है, राइट। और अभी चल रहा है नाइन्टी फाइव पैसे के आसपास, जैसे मैंने आपको बताया शुरू में, एक रुपये पैंतीस पैसे का ऑल टाइम हाई है, मतलब बावन हफ्ते का हाई है। तीस पैसे का स्टॉक ने लो लगाया, मतलब तीस पैसे से स्टॉक ऑलमोस्ट तीन गुना पैसा हो चुका है लोगों का। इसका मतलब स्टॉक ने हमें तीन एक्स की रिटर्न दे चुका है। इसका मतलब कि है भाई ती, तीन सौ परसेंट का रिटर्न किसी penny stocks को मिलना बहुत बड़ी बात होती है। अगर आपने हज़ार रुपये लगाया होता तो आज आपका वो हज़ार हज़ार रुपये तीन हज़ार रुपये हो जाता, ठीक है। बड़ा पैसा लगाने की आवश्यकता नहीं है। penny stocks में जो भी आपकी मंथली इनकम है उसका दो परसेंट हिस्सा इन्वेस्ट करो, धीरे धीरे करके जब आपका एक्सपीरियंस हो जाए उस दो परसेंट को पाँच परसेंट दस परसेंट पे आप लेके आ सकते हो, लेकिन पहले एक्सपीरियंस गेन करो, ठीक है, बात को समझो। और साथ में आर ओ सी नेगेटिव है, आर ओ भी नेगेटिव दिखा रहा है, साथ में जो बुक वैल्यू है वो भी हमें नेगेटिव दिखा रहा है। इसका मतलब कंपनी या स्टॉक लगातार आपको लॉस दे रहा है, इसी वजह से उसकी बुक वैल्यू है वो हमें नेगेटिव देखने को मिल रही है, राइट। और फेस वैल्यू दस रुपये के आसपास है और कंपनी ने हाल फिलहाल के दिनों में अपना डेट रिड्यूस किया, इसका मतलब कंपनी को सुधार कर रही है, इसी वजह से डेट रिड्यूस हुआ है। साथ में प्रमोटर की होल्डिंग काफ़ी लो है, कंपनी के पास लाइबिलिटीज़ ज़्यादा है, लोन भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। साथ में सेल्स बहुत ज़्यादा कमी देखने को मिली, साथ में प्रमोटर लगातार तीन साल में ऑलमोस्ट माइनस सोलह परसेंट के आसपास मतलब स्टेक बेच चुके हैं, प्रमोटर्स ने बेचा है स्टेक तीन सालों में, ठीक है। बात करते हैं एक रिजल्ट्स की क्वार्टरली, तो हमें कैसे दिखते हैं एक बार देख लेते हैं। सेल्स कंपनी की तीन सौ उनचास करोड़ के आसपास है, मतलब सेल्स कंपनी की बिल्कुल सेम है जो आपकी बोल सकते हो लास्ट दो तीन सालों में थी, वही सेल्स देखने को मिली। सेल्स में कोई फ़र्क नहीं हमें नहीं दिख रहा है कि ना तो बढ़ रही है ना घट रही है, स्टेबल है सेल्स, मतलब ठीक है भाई, सेल्स कंपनी के ठीक है, एक्सपेंसेस कंपनी के भी ठीक ठाक है, तो मतलब यहाँ तक तो कंपनी की गेम ठीक है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट कंपनी का हो जाता है 93 करोड़ के आसपास अगर दिसंबर में कंपनी ने ऑपरेटिंग प्रॉफिट दिया, मतलब कंपनी प्रॉफिटेबल बिजनेस में है, तो इतना तो क्लियर है। लेकिन दोस्तों सब, सबसे बड़ा पॉइंट आता है यहाँ पर, यहाँ पर कंपनी के पास जो इंटरेस्ट है, मतलब लोन की जो मार है बहुत ज़्यादा है, एक सौ अड़सठ करोड़ के आसपास का इसको लोन देना पड़ता है। और आपको पता है डेप्रिसिएशन वैल्यू जब लगती है तो वो बहुत बड़ा हो जाता है एसेट्स में, जो भी आपको पता है डेप्रिसिएशन, ठीक है। तो मतलब ओवरऑल अगर बात करेंगे तो कंपनी अंत में लॉस मेकिंग है, मतलब कंपनी के पास डेट बहुत ज़्यादा है। अगर समहाउ अपना डेट ये कम कर देती है, ठीक है, जितने रुपए का भी डेट दिखाऊंगा आपको, अगर ये कम कर देती है तो भाई डेफिनेटली फ्यूचर में डेफिनेटली मल्टीबैगर बन सकता है, क्योंकि भाई पोटेंशियल है कंपनी के पास। क्यों? क्योंकि कंपनी की सेल्स देखिए, रेवेन्यू देखिए, सेल्स को इंस्टेड ऑफ रेवेन्यू बोल सकते हो, इनकम बोल सकते हो, लेकिन अंत में होता है कि भैया जेब में क्या बचा, जेब में कंपनी को लॉस ही बच रहा है, क्योंकि इसके पास लोन ज़्यादा है। अगर बात करते हैं कि लास्ट दस साल की परफॉर्मेंस कैसी है, तो सेल्स आप देख सकते हो, जैसे मैंने बताया चौदह सौ करोड़ के आसपास की सेल्स या रेवेन्यू देखने को मिली है करंट टीटीएम में। यहाँ तक तो बढ़िया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखिए लगातार कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट दे रही है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर दिक्कत आती है इसके इंटरेस्ट में, लोन में, ठीक है। छः सौ अड़सठ करोड़ के आसपास का इसने लोन दिया है। और साथ में दोस्तों देखिए अदर इनकम से भी इनको लॉस देखने को मिल रहा है, ठीक है। अदर इनकम अगर आप देखोगे तो आठ सौ बयासी, आठ सौ, आठ सौ बाईस करोड़ के आसपास का लॉस देखने को इसको इनको मिल रहा है। इसका मतलब अगर अदर इनकम से कोई ये बंद कर देती है, आप बोल सकते हो कि अभी मुझे इतना आइडिया नहीं कि ये अदर इनकम का सोर्स इनका क्या है। अगर आपको आइडिया तो नीचे कमेंट कर सकती हो, इतना डीप मैं नहीं जा रहा हूँ, मैं सिंपली चार्ट एनालिसिस और उसके फाइनेंशियल चेक करूँगा, ठीक है। एक डीप रिसर्च करनी है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, डेफिनेटली उसके ऊपर बहुत टाइम लगने, लगाने के बाद वो वीडियो बनेगा, ठीक है। अगर बात करते हैं नेट प्रॉफिट की तो दोस्तों अंत में लॉस मेकिंग कंपनी लगातार आप देख सकते हो लास्ट दस सालों में कंपनी लॉस मेकिंग, एक बार भी कंपनी ने प्रॉफिट नहीं दिया, एक रुपये का प्रॉफिट नहीं दिया, एक रुपये का। तो लास्ट दस साल में कंपनी की परफॉर्मेंस बोल सकते हो नेगेटिव है, ठीक है। बात करें बैलेंस शीट की तो भाई अगर दस साल से कंपनी का प्रॉफिट ही नहीं तो आपके सिंपल सी बात रिजर्व नेगेटिव ही रहने वाले। और साथ में लोन कंपनी का दोस्तों देखिए, ओहो सबसे अच्छा पॉइंट दोस्तों यहाँ पर मिल रहा है अब मुझे। अब कंपनी के पास दोस्तों देखिए दिसंबर मार्च दो हज़ार बीस के आसपास पाँच हज़ार छः सौ उनतीस करोड़ के आसपास का लोन था और सितंबर दो हज़ार बीस आते आते सात सौ पंद्रह करोड़ का लोन हो चुका है, मतलब ऑलमोस्ट सेवेंटी टू एट्टी परसेंट का लोन कट हुआ है, मतलब लोन इन्होंने दे दिया है। तो भाई जो एक अच्छी बात निकल के आती है, मतलब कंपनी लगातार अपना लॉस, लोन, लोन कम कर रही है। साथ में CASH IN HAND एक सौ बावन करोड़ के आसपास का पड़ा है, ये मार्च दो हज़ार बीस का फिगर है, मार्च दो हज़ार इक्कीस का भी अपडेट नहीं हुआ है, ठीक है। साथ में शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करता हूँ तो प्रमोटर्स लगातार अपनी होल्डिंग बेच रहे हैं, ठीक है। साथ में जो एफ I I है उनकी होल्डिंग टू परसेंट है और जो डी I की होल्डिंग है वो एकदम स्टेबल है सिक्सटी परसेंट के आसपास, और साथ में पब्लिक की होल्डिंग हमारी तैंतीस परसेंट के आसपास है। एंड दोस्तों ध्यान से अगर देखोगे तो जो आपका डी I I है वो सिक्सटी सेवन परसेंट था मोटा मोटी दो हज़ार अठारह में, और आज के डेट में सिक्सटी परसेंट रह चुका है। मतलब आपका डी I I भी स्टॉक से कल्टी मार रहा है, कल्टी मार रहा है मतलब स्टॉक को ऊपर जाने के बाद पंप और डंप कर देगा, तो आपको ये डंप करेगा, मतलब डेफिनेटली जब इतनी बड़ी मात्रा में डी I I की होल्डिंग है तो भाई डेफिनेटली स्टॉक का जो वैल्यू प्राइस है एक रुपये से आराम से दस रुपये भी जा सकता है। क्यों? क्योंकि भैया डी I I को एग्जिट करना है किसी भी हालत पर, सिक्सटी परसेंट की होल्डिंग काफ़ी बड़ी होल्डिंग होती है किसी डी I I की, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली आप बोल सकते हो कि सिर्फ एक फैक्टर है स्टॉक को ऊपर लेके जाने का, वो ये है कि भाई डी I I को समहाउ स्टॉक से एग्जिट करना है, तो वो स्टॉक को डेफिनेटली पंप करेंगे, पंप करेंगे मतलब स्टॉक को बाय करेंगे, बाय करेंगे, बाय करेंगे और डेफिनेटली फ्यूचर में ये डंप करेंगे बड़े लेवल्स में। तो मैं बोलूँगा अगर आपने स्टॉक को सस्ते लेवल में बाय किया है, जैसे कि पचास पैसे में बाय किया है, तो भाई डेफिनेटली आप स्टॉक को होल्ड कर सकते हो। एक छोटा सा स्टॉप लॉस बताता हूँ, अगर आप उसको लगा लोगे तो डेफिनेटली इस पर पैसा बन सकता है, अगर नहीं लगाओगे तो नहीं बनेगा। अब आपको चार्ट दिखाता हूँ, चार्ट दिखाने से पहले आप देख लो सिक्सटी एट परसेंट के आसपास की माल या डिलीवरी लोग घर लेके गए, ऑलमोस्ट टू करोड़ से quantity, two crore more than two point five crore से ज़्यादा का माल या क्वांटिटी लोग घर लेके गए, ऑलमोस्ट चार करोड़ क्वांटिटी ट्रेड की गई थी परसों। अब बात करें स्टॉक के चार्ट की, अब चार्ट एक बार देख लो, दोस्तों आप देख सकते हो चार्ट हमें ये कह रहा है कि 2019 से लेकर 2021 तक स्टॉक लगातार एक चैनल में ट्रेड कर रहा है और ये चैनल का ट्रेड हमें बता रहा है कि स्टॉक एक लगातार एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। देख सकते हो ये रजिस्टेंस लिया, ये रजिस्टेंस लिया, ये रजिस्टेंस लिया, नीचे गिर गया। अब दोस्तों मेरा मानना है और नीचे अगर आप देखोगे तो ये सपोर्ट बेस बना रहा है तीन, ठीक है। अब ये एक नैरो रेंज बना रहा है, इसका मतलब ये नैरो रेंज कहीं भी ब्रेकआउट दे सकता है। यहाँ पर एक रजिस्टेंस बना के स्टॉक दोबारा नीचे गिर सकता है, जो निकल के आता है एक रुपये पच्चीस पैसे के आसपास। तो एक रुपये पच्चीस पैसे तक स्टॉक का जाने मुझे लग रहा है आराम से जा सकता है, लेकिन एक रुपये पच्चीस पैसे के आसपास एक बार प्राइस एक्शन देख लेना। अगर ये इसके ऊपर क्लोज कर देता है, इस ये रेंज दिख रही है आपको, ये रेंज जो लाइन मैंने खींच रखी है वाली, ये लाइन, ठीक है, इसके ऊपर क्लोज कर देता है दो हरी कैंडल है, तो डेफिनेटली स्टॉक में एक बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी जो स्टॉक को काफ़ी बड़े टारगेट तक लेके जा सकता है। जैसे मैंने बताया ना, डी I I को स्टॉक से एग्जिट करना है तो भाई डेफिनेटली स्टॉक को पंप करेंगे और मुझे लगता है पर्सनली अब ये स्टॉक में पंप होना स्टार्ट हो चुका है, ये डेफिनेटली ये ब्रेकआउट कर सकता है। लेकिन फिर भी भाई आप अपना खुद की रिसर्च ऐड करो, एक स्टॉप लॉस लगाओ। मैं आपको एक स्टॉप लॉस दे देता हूँ, शॉर्ट टर्म का स्टॉप लॉस रहेगा आपका ये रहा, ये छोटा सा स्टॉप लॉस है जो मात्र साठ पैसे के आसपास निकल के आता है। साथ में एक दूसरा स्टॉप लॉस निकल के आता है, ये रहा जो निकल के आता है ऑलमोस्ट पचास पैसे। तो साठ पैसे और पचास पैसे के आसपास का स्टॉप लॉस लगा के आप स्टॉक में वेट कर सकते हो, कर सकते हो एक रुपये पच्चीस पैसे और एक रुपये तीस पैसे के टारगेट के लिए। और एक रुपये तीस पैसे के ऊपर अगर क्लोज कर देता है डबल कैंडल इसके ऊपर, इस चैनल के ऊपर, तो डेफिनेटली आपको काफ़ी बड़े टारगेट स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। क्या स्टॉक में मैं इन्वेस्टमेंट करूँगा? दोस्तों देखिए, अगर मुझे स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना था तो मुझे इस लेवल में या इस लेवल में करना था, अब वो प्राइस निकल चुका है। हाँ, फ्यूचर में अगर मुझे स्टॉक दोबारा से पचास, साठ, सत्तर पैसे मिलता है, ठीक है, सत्तर पैसे भी ठीक है, तो डेफिनेटली मैं कुछ ना कुछ स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर सकता हूँ। क्योंकि भाई मैंने आपको बताया ना, कंपनी की रेवेन्यू, कंपनी की जो सेल्स है काफ़ी अच्छी है, साथ में डी I I की होल्डिंग बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो भाई डी I I definitely stock को पंप करेंगे फ्यूचर में, और पंप होगा तो पता ही है आपको स्टॉक का प्राइस डेफिनेटली ऊपर जाने वाला है। बस आपको सिंपल एक स्ट्रेटजी अप्लाई करनी है, जब भी स्टॉक का आर एस आई, जब भी स्टॉक का आर एस आई फोर्टी और फिफ्टी के आसपास हो स्टॉक को बाय करो, और जब भी स्टॉक का R S I daily chart में अस्सी प्लस हो जाए, अस्सी प्लस मतलब सेवेंटी फाइव प्लस भी हो जाए, आप स्टॉक से कल्टी मार लो। क्या बोला? जब भी स्टॉक का R S I seventy five plus हो जाए डेली चार्ट में, स्टॉक से कल्टी मार लो आंखें बंद करके, वरना अदरवाइज आप बहुत बुरी तरीके से स्टॉक में फंस सकते हो, क्योंकि स्टॉक को डेफिनेटली फंसने और फंसाने वाला काम अब स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। तो भाई मेरा था ये आपका रिव्यू एक रुपये के इस penny stocks पर। आशा करता हूँ आपको रिव्यू अच्छा लगा होगा, तो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।